Bigg Boss 18 का वीकेंड का वार जो है उसका शूट जो चल रहा था वो हो चुका है खत्म। शूट से जो अपडेट हमें मिली है, शूट के दौरान जो अपडेट हमें मिली है वो अपडेट ये है कि जिसकी उम्मीद सब कर रहे थे कि ये घर से बाहर हो जाएँगी, हो जाएँगी, घर से बाहर, फाइनली घर से बाहर हो जाएँगी, जिसकी काफी सारी आप शॉकिंग न्यूज, जो अपडेट न्यूज आप यहाँ पर सुन रहे थे, लेकिन यहाँ पर बहुत बड़ा उल्ट फेर जो है हो चुका है। घर से बेघर सारा नहीं कोई और जो है यहाँ पर घर से बाहर जो है वो हो चुके हैं। तो बात करेंगे इस वीडियो में, बने रहे मेरे साथ। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलें। तो यहाँ पर जो है जो वीकेंड का वार है, शुक्रवार का जो शो, आज रात का जो शो रहने वाला है, उसके होस्ट जो हैं वो है रोहित शेट्टी सर और एकता कपूर। जी हाँ, तो सलमान खान सर जैसे कि अपडेट हमें मिली है कि वो अभी इंडिया से बाहर हैं, तो इसलिए वो आउट ऑफ कंट्री जो है वो जा चुके हैं, इसलिए वो आज का शो जो है वो होस्ट नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर होस्ट करने के लिए एकता कपूर और रोहित शेट्टी सर को बुला लिया गया है। अब एक बात बताइए, नॉर्मल सी बात है, बिग बॉस काफी दिनों से चाह रहे थे कोई ना कोई ऐसा कंटेंट जो है निकल कर सामने आए जिसको वो वीकेंड के वार पर सलमान खान जो है यहाँ पर काफी करणवीर और चुम के लिए बोलते हुए नजर आए, अविनाश, ईशा और एलिस के लिए बोलते न-, हुए नजर आए। पहले एलिस जो है वो काफी जेलसी फील करती थी ईशा और अविनाश को लेकर, लेकिन अब हमें ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। जब से लास्ट वीकेंड के वार पर अ, सलमान खान सर ने एलिस के बारे में बताया कि जो तुम करणवीर को बोल रही थी ऐसा बाहर कुछ भी नहीं है जो उनके फ्रेंड ने कहा, तो उसके बाद से हमें दिख रहा है कि एलिस जो है बहुत कम यहाँ पर अपना इन्वॉल्वमेंट दिखा रही है। अविनाश और ईश-, ईशा के साथ जो है ऐसा कुछ उनका देखने को हमें नहीं मिल रहा है। हालांकि ये हर जगह एक ही साथ हमें देखने को मिलते हैं, वो चाहे गार्डन एरिया हो या फिर किचन हो, तो हर जगह हमें ये एक साथ ही देखते हुए मिलते हैं। सारा, अ, जो सारा है उसको अभी बिग बॉस घर से नहीं निकालेंगे, क्योंकि सारा ने वो काम कर दिखाया जो अभी तक घर में किसी ने नहीं किया था। वो लोगों को, पब्लिक को वो दिखाना चाह रहे थे कि आईना जो है अविनाश और ईशा का जो आईना वो दिखाना चाह रहे थे। यहाँ पर भले ही सही, अ, सारा ने कुछ भी कहा हो, लेकिन बोला बिल्कुल करेक्ट है, जो भी बोला बिल्कुल सही बोला कि, अ, ईशा जो है वो अविनाश को प्रोटेक्ट करती रहती है हमेशा, क्यों ये अविनाश जो बच्चा है अपने लिए स्टैंड नहीं ले सकता। तो जो यहाँ पर हमें क्लियरली दिखता है कि ये रियलिटी है। ईशा जो है हमेशा अविनाश को बोलने ही नहीं देती, वो पहले ही टपक पड़ती है, जो हमें काफी जगह यहाँ पर देखने को मिली। यहाँ पर एकता कपूर वीकेंड के वार पर एकता कपूर मैम जो है सब पर अच्छी वाली जो डांट है वो हमें लगती हुई दिखाई दी। रजत हो या विनाश हो या विवियन हो, विवियन को यहाँ तक जो है एकता कपूर मैम ने बोल दिया कि मैंने ही तुम्हें, आगे बढ़ाया है कि तुम्हारा नाम जो बना है वो मेरी वजह से बना, तुमने इतना काम, इतना कलर्स को इतना काम दिया है, तुम इतने साल से जो है काफ़ी अच्छा शो तुम्हारा चला था, तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम महान हो गए, तुम बड़े हो गए, तुम्हारे अंदर कोई कमियाँ नहीं हो सकती। यहाँ तक भी बोल दिया कि अगर तुम्हें यही सब करना था तो आठ साल क्यों इंतज़ार किया, क्यों बिग बॉस में आने के लिए तुमने आठ साल तक लगातार जो है वो मना किया, क्यों किया, सिर्फ़ यही औकात अपनी दिखाने के लिए। तो जी हाँ, विवियन को काफ़ी अच्छी डांट जो लोग सुनना चाह रहे थे सलमान खान के थ्रू, वो फाइनली एकता कपूर ने यहाँ पर कर दिखाया। और यहाँ पर रोहित शेट्टी सर हैं वो लगातार करण को जो है यहाँ पर टारगेट करते हुए हमें नज़र आए, करण को बताते हुए नज़र आए, क्योंकि शुरू शुरू में जो करण आया था वो अलग था, अब जैसे चुप सा हो गया है करण, वो अपने यहाँ पर पॉइंट नहीं रखता, कुछ बात जो होनी होती है, कुछ मुद्दा अगर चल रहा होता है उसको शांत करने की कोशिश करता है। लेकिन यहाँ पर बिग बॉस ऐसा नहीं चाहते, वो चाहते हैं कि जो मुद्दा बन रहा है वो और अच्छा बनता रहे, ताकि टीआरपी जो है यहाँ पे जितनी ज़्यादा हो सके उतनी बटोरी जा सके। तो यहाँ पर अब हम बात करते हैं कि घर से बाहर जो है वो कौन हुए। जी हाँ, तो घर से बाहर जो है वो हो चुके हैं सारा आरफीन खान के हस्बैंड जो हैं आरफीन खान जो हैं फाइनली घर से बाहर हो चुके हैं। बग्गा जी चाहते हैं कि वो घर से बाहर आ जाए क्योंकि उनका वहाँ पर मन नहीं लग रहा। वो क्लियरली जो है हमें कल के शो में दिखाई दिया बोलते हुए कि मैं यहाँ पर लड़ाई झगड़े या गाली गलौज देखने नहीं आया था, मैं पक चुका हूं, मैं बोर हो चुका हूं, अब बस मैं फाइनली घर जाना चाहता हूं। दिख भी रहा है कि वहाँ पर जो है बग्गा जी का मन बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। तो देखना यह है कि आज के शो में रात में होता क्या है, वीकेंड में, वीकेंड के वार में एकता कपूर और रोहित शेट्टी सर हमें क्या-क्या यहाँ पर कहते हुए नजर आते हैं। बने रहे मेरे साथ, मेरी वीडियो के साथ, ताकि बहुत अच्छी अच्छी अपडेट मैं आपको देती रहूं यहाँ पे। और भी कोई अगर लेटेस्ट अपडेट आती है तो मैं जरूर मिलती हूँ आपसे।